नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? History of English literature जो ये पार्ट सिक्स में आपको बता रही हूँ। अगर आप न्यू व्यूअर्स हैं तो मेरी आप प्लेलिस्ट में जाइए। History of English literature को मैंने बिल्कुल बेसिक से बताया है। मैं आपको कुछ बात बताना चाहूँगी जो कमेंट्स में भी मुझसे पूछे गए हैं या अलग से टेलीग्राम चैनल में पूछ रहे हैं कि टीजीटी में कुल चार राइटर हैं, लेकिन उनके अलावा भी जब आप प्रीवियस पेपर पढ़ रहे हैं तो आपको अलग राइटर्स भी आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं जो अलग राइटर्स से है, जो आपके सिलेबस में डिफाइन नहीं है। सो my dear students, मैं पहले भी कई बार वीडियो में बता चुकी हूँ, कमेंट्स में भी बता चुकी हूँ, जो भी अदर राइटर्स है आपको अलग से कुछ नहीं पढ़ना है, आपको History of English literature पढ़ना है। जो हमारी हिस्ट्री है और उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर्स होते हैं, हालांकि वो हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन आप उनको नहीं छोड़ सकते हो, क्योंकि आपने देखा होगा सिलेबस में आपका History of English literature है, तो अगर आप History of English literature पढ़ रहे हो तो उनके साथ के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर है वो आपको पढ़ने होंगे। प्रॉब्लम ये रहती है जो मैं बात में बीच में बात बताती हूँ, आप उसे नहीं सुनते हो, स्किप कर देते हो, इसलिए बार बार आप मुझसे सेम क्वेश्चन करते हैं। अब आप देखेंगे Elizabethan एज, इस वीडियो में आपको Elizabethan एज के जो फैक्ट्स है वो पता चलेंगे और यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। जब आप पढ़ेंगे, मेरे साथ वीडियो में चलेंगे तो आपको पता चलेगा। अगर आपने सोल्ड पेपर पढ़ लिए हैं, फीचर्स क्या थी Elizabethan एज की, उसके मेन राइटर्स क्या थे और उसके वर्क क्या थे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके TGT, PGT या नेट, जो भी आप एग्जाम दोगे इंग्लिश से रिलेटेड टीचिंग में, ये हर जगह पूछे जाएंगे। न्यू व्यूवर्स से Dishank Classes को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बात करते हैं Elizabethan एज की, जो 1558 से लेकर 1603 थी। Elizabethan एज जो है आपकी रिनेसा period के अंदर ही आती है। मैंने आपको Elizabeth रिनेसा period का सब पार्ट बताए हुए हैं, पुराने वीडियो में देखेंगे। ये सिक्स वीडियो है, छठी वीडियो है, पांच वीडियो से पहले मैं आपको डाल चुकी हूँ। ये भी बता चुकी हूँ कि History of English literature आपको कैसे तैयार करना है। इसके अंतर्गत आप इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पढ़ेंगे, जो मेज लिटरेरी फीचर्स है इस एज की वो पढ़ेंगे। मैं ये भी आपको बता चुकी हूँ कि 2016 से पेपर का जो क्वेश्चन है पूछने का तरीका बदला हुआ है, उसी के आधार पर मैं आपको नोट्स दे रही हूँ जो आगे भी पूछे जाने की संभावना है। मेजर राइटर्स और उनके क्या वर्क्स रहे हैं, यूनिवर्सिटी विट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। हालांकि इस वीडियो में जो है यूनिवर्सिटी विट्स और Shakespeare नहीं हो सकते हैं, लेकिन चूंकि Elizabethan एज के अंदर, Elizabethan एज के अंदर दो वीडियो मैं आपको दूंगी जिसमें कंप्लीट हो जाएगा। ये फर्स्ट वीडियो होगी आपकी, तो यूनिवर्सिटी विट्स इसमें नहीं होंगे, लेकिन उसमें, अ, जो इससे रिलेटेड है वो सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। This age is named after Queen Elizabeth first. अब ये क्वेश्चन यहीं से बन जाता है कि जो Elizabethan एज है उस एज का नाम ही वो क्वीन जो Elizabeth फर्स्ट थी उसके नाम पर पड़ा है, और उनका जो, म, रेन था यानी जो राज्य शासन था वो फिफ्टीन एट, फिफ्टी एट से लेकर 1603 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये फिगर्स आपको लर्न होनी चाहिए। जब मैचिंग के क्वेश्चन आते हैं तब आपके वहां पर काम आते हैं। जब आप क्वेश्चन करेंगे ना, सोल्व पेपर करेंगे या प्रैक्टिस सेट करेंगे, तब आपको समझ में आएगा जो मैं बता रही हूँ वो कितने इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
This is called the golden age of English literature. तो सेकंड क्वेश्चन आपको यहाँ से बन जाता है कि which age is called golden age of English literature, तो that is Elizabethan age, most important. The important facts which influence literature of this period. अब हम वो फैक्ट्स की बात करते हैं जो इस पीरियड को बहुत इन्फ्लुएंस करते हैं लिटरेचर के। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, जिस तरह से हम अपना हिस्ट्री पढ़ते हैं, इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं, उस तरह से आपको ब्रिटिश हिस्ट्री पढ़नी है, लेकिन आपको सारी हिस्ट्री नहीं पढ़नी, आपको वे फैक्ट्स पढ़ने हैं हिस्ट्री के जो लिटरेचर पर इफेक्ट डालते हैं। तो समझ में आ गया होगा आपको वो चीज़ को कि आपको वो फैक्ट्स पढ़ने हैं जो लिटरेचर को प्रभावित करते हैं। जैसे कि आप पहले जाने ना कि दो चीज़ें होती है, अगर आप अपनी इंडियन की हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, अगर आप और भी आप तैयारी कर रहे हैं, तो क्या होता था, जो पुराने राजा महाराजा होते थे वो राइटर्स को एक तरह से पनाह देते थे, वो उनकी एक तरह से क्या होता है ना, पैसे उनके खाने पीने का बंदोबस्त करते थे, वो उनके प्रेज में या उनके अपोजिट में जो भी वो चीज़ें होती थी वो राइटिंग करते थे। तो उसी तरह से उस टाइम पे भी इंग्लैंड में भी सेम ऐसा ही था, कुछ राइटर्स जो है वो राजा की प्रशंसा करते थे, कुछ उनके अनफेयर में होते थे। तो सेम वही बात होती है कि लिटरेचर पर उस टाइम पर क्या शासन है। जैसे हम आज आधुनिक की बात कर ले, जैसा, अ, हमारा प्रधानमंत्री या जैसा हमारा शासन होगा तो हमारी एजुकेशन भी उसी तरह से बन जाएगी, या जैसी हमारी एजुकेशन होगी उसी के आधार पर हमारा शासन होता चला जाएगा। तो मेन अगर मैं आज के टर्म्स में ये देखूँ तो जैसे हमारे यहाँ पीएम है, जैसी सोच हमारे पीएम की है, ऐसी ही, अ, हमारी एजुकेशन जो है चेंज होती जा रही है। नई एजुकेशन जो पॉलिसी आई है वो उसी के अंतर्गत आई है। With the accession of Queen Elizabeth I, dynastic problem and political troubles came to an end. जो क्वीन Elizabeth फर्स्ट थी उनके सिंहासन पर आने से जो डायनेस्टिक प्रॉब्लम होती थी, वंशवाद की जो प्रॉब्लम होती है, पॉलिटिकल जो ट्रबल्स थे, वो हमें यहाँ डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। बस यही आ सकता है कि क्वेश्चन यहाँ से इस तरह से रिपीट हो सकता है कि जो है इन विच क्वीन, मतलब कौन सी क्वीन के आने के बाद dynastic problem and political troubles came to end. तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहले ये लर्न नहीं करने होते थे, जैसे मैं कई बार पहले बता चुकी हूँ, 2016 और 2021 के पेपर में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। Religious and social stability brought about national prosperity. तो इस एज में जो रिलीजियस, धार्मिक और सोशल स्टेबिलिटी थी, इससे पहले क्या था ना, धार्मिक और सोशल जो स्टेबिलिटी थी बिल्कुल भी नहीं थी। तो अब इस एज में आकर वो नेशनल प्रोस्पेरिटी बन जाती है। The religious reformation inspire religious tolerance and secularism. ये दो वर्ड तो आप अब भी बार बार सुनते होंगे अगर आप न्यूज़पेपर देखते पढ़ते हैं, न्यूज़ चैनल सुनते हैं। टॉलरेंस, सेक्युलरिज्म। टॉलरेंस क्या होता है? सहनशीलता या सहिष्णुता हिंदी में बोलते हैं। और सेक्युलरिज्म क्या होता है आपका, जो एक तरह से धर्मनिरपेक्ष की बात जब करते हैं। तो जो रिलीजियस रिफॉर्मेशन था वो धार्मिक सहिष्णुता यानी सहनशीलता वाला सहिष्णुता हम बात यहाँ पर करेंगे और धर्मनिरपेक्षता की बात करता है यहाँ पर।
थर्ड नंबर है geographical and astronomical discoveries of the previous decades brought unlimited fortune during this period. जो एक भौगोलिक और एस्ट्रोनॉमिकल जो डिस्कवरीज थी ये यहाँ बहुत ज़्यादा होती है और उसका प्रभाव जो होता है पूरी इंडिया पर पड़ता है, सॉरी पूरे इंग्लैंड पर पड़ता है। Renaissance that had started earlier was now very strongly felt in England. आप सभी जानते हो जो रिनेसा स्टार्ट होता है वो 1493, अ, से स्टार्ट माना जाता है जो कि इटली में, लेकिन जो, जब रिनेसा स्टार्ट हुआ था इस टाइम पर इंग्लैंड में पीक पर होता है रिनेसा जो पीरियड होता है, यानी पुनर्जागरण जो होता है वो पीक पर होता है। It brought ancient Greek and Roman wisdom to England. ये क्या है जो इस एज में जो है ग्रीक और रोमन जो विजडम था, बुद्धिवादी, हाँ बुद्धिज्म थी, वो इंग्लैंड में आती है। Erasmus reached England and with John Colet taught humanism. एक और चीज मैं बता दूं, मेरे कई व्यूअर्स हैं जो मुझे Literaryterms के कह रहे हैं कि Literaryterms उनकी समझ में नहीं आ रही है। बिल्कुल नहीं आ रही होगी। जो बुक्स मैंने भी बताई थी या जो आप बुक पढ़ते हैं उसमें सिर्फ क्या है, दो लाइन या तीन लाइन में खत्म कर दे। ह्यूमनिज्म दिया हुआ है ना, Literaryterms का ही वो एक वर्ड है, आप उसमें बुक में पढ़ेंगे किसी में दो लाइन में, किसी में तीन लाइन में, चार लाइन में खत्म कर देते हैं। तो ऐसे क्या है समझ में नहीं आता है। तो my dear friends कोई नहीं, मैं बना रही हूँ, लेकिन धीरे, मेरा प्रोसेस थोड़ा धीरा चल रहा है। बिल्कुल एक मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि एक प्रोफेशनल नहीं हूँ, I am not a professional, तो हर चीज़ के लिए टाइम लगता है। लेकिन मैं यहाँ कुछ, अम, टर्म्स बताऊंगी, इसमें कई सारे टर्म्स आएंगी, आप उन्हें ध्यान से पढ़िएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ज-, उनमें से एक ह्यूमनिज्म जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस टाइम पर क्या होता है, ह्यूमनिज्म मानववाद, तो जो मानवतावाद आती है इसको अगर आपको Literaryterms मिलती है, आप नेट से कहीं भी, जब तक मैं नहीं बना पाती हूँ आप पढ़ते रहिए, फिर आप टिक कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Main literary features of the age, अब फीचर्स की बात करते हैं एज की। Elizabethan literature reflects a great variety of creative genius. जो Elizabethan literature है वो क्रिएटिव जीनियस यहाँ पर आती है। सेकंड है it demonstrate experimentation and innovation in dramatic and poetic forms and techniques. जो उसका ये डेमोन्स्ट्रेट करती है, प्रदर्शित करती है कि एक्सपेरिमेंट, नए नए आविष्कार जो ड्रामेटिक होते हैं पोएटिक forms में और टेक्निक्स में, वो सब ना Elizabethan है, इसलिए तो हम इसे गोल्डन एज कहते हैं। It is deeply influenced by the Renaissance spirit, especially by the Renaissance literature of Italy, France and Spain. अब, अब ध्यान दीजिएगा, आप सोचते, सोचते होंगे कि ये क्वेश्चन कराने की क्या जरूरत है। जी हाँ my dear friend, ये कराने की जरूरत है। क्वेश्चन इस तरह से आता है कि what is the main features of Renaissance period following the from the following options, या which is not Elizabethan features from the following options. तो चार वहां आपके सामने देंगे तो वो आपसे पूछ लेगा है या नहीं, तो वहां ये काम आएंगे, ध्यान रखेंगे। ये लेंथी क्वेश्चंस होते हैं, आपका टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, टाइम ज्यादा लेते हैं, और ध्यान रखिएगा यही क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको पार कर जाते हैं। सो मैं एक, एक और चीज मैं बताऊंगी आपको क्या, कि पहले जो आपके मेन मेन चीजें हैं आप उनको पढ़िए और फिर इसको लीजिए। कहीं ऐसा ना हो जो जनरल क्वेश्चन आने वाले आप उन, इनके चक्कर में उन्हें भी आप करना भूल जाएं, पहले आप उनको कीजिए और फिर जो टाइम बचता है इन पर दीजिए। ये वो वाले क्वेश्चंस होते हैं कि आपका टाइम कंज्यूम करेंगे लेकिन आपको एग्जाम में टॉप पर भी ला सकते हैं। चीज समझ में आ गई होगी ना आपको। In style it exhibits romantic exuberance, exhibits publicly demonstrate करती है, रोमांटिक एक्सुबरेंस होता है बहुत ज्यादा मात्रा में। तो उनका जो स्टाइल है, स्टाइल में ये क्या होता है, रोमांटिक। रोमांटिक क्या होता है, रोमांटिक पीरियड भी पढ़ोगे आपने सुना होगा, वो रोमांटिक आज वाला रोमांटिक नहीं है। रोमांटिक वर्ड का मतलब होता है फ्री फॉर थिंकिंग, आप अपने सोचने के लिए स्वतंत्र हो, जो आपके माइंड में आता है। तभी तो कहते हैं बड़ा रोमांटिक हो रहा है। रोमांटिक का मतलब क्या हुआ कि वो अपने मन में जो उसके मन में आ रहा है वो स्वतंत्र है, जो उसके विचार है ना अनलिमिटेड है, उसके विचारों पर कोई लगाम नहीं लगी हुई है, इसलिए उस पीरियड को भी हम रोमांटिक पीरियड बोलते हैं। और जो रोमांट, रोमांस होता है वो प्रकृति के प्रति भी होता है, प्रेयसी के प्रति होता है, वो किसी के प्रति भी हो सकता है। यानी रोमांटिक का जो मीनिंग होता है, एक तरह से बात करें फ्री फॉर थिंकिंग, आप कुछ भी सोच सकते हैं। तभी जो नेचुरलवादी है वो रोमांटिक, रोमांटिक कहलाते हैं। तो ये कहते हैं कि जो स्टाइल में ये बहुत प्रदर्शित जो करते हैं वो रोमांटिक एजुबरेंस करते हैं। Its writer और are all man not women from all classes of the society. जो इसके राइटर है, सारे आदमी की बात करें, वुमेन की बात नहीं करें, वो सोसाइटी के सभी classes. Number six, it is an age of exquisite poetry, unparalleled drama and splendid prose. तो ये एक एज थी एक्सक्विजिट पोएट्री, यानी अति उत्तम पोएट्री, और उसी के साथ साथ में ड्रामा और प्रोज, यानी पोएट्री प्रोज ड्रामा सब चलता है इस एज में। Seventh number, it makes a shift from man's fate to his free will. It develops English language to a level of stable standard. Its spirit ranges from the Platonic real idealism और the delightful romance to the level of gross realism. अब यहाँ पर देखेंगे ये, ये वाले मैं बता था कुछ Literaryterms आपको उसमें से मिलेगी, आप जो आपकी बुक्स में मिलते हैं अच्छे से इसको लर्न कीजिएगा, रोमांस को अच्छे से समझिएगा और रियलिज्म को अच्छे से समझिएगा। तो रियलिज्म हो गया, आइडियलिज्म हो गया, प्लेटोनिक वर्ड हो गया, और यहाँ पर, अ, अभी इसमें और तो कोई नहीं आया ना, हाँ बस ये वाली जो चीज़ें तीन, ये मैंने आपको चार से पांच बता दी, ये जरूर आप पढ़ेंगे। अब बात करते हैं the literature of this age shows a quest for the remote, the wonderful and the beautiful. जो इस एज का लिटरेचर है वो एक क्वेस्ट दिखाता है, प्यास दिखाता है किसके लिए, रिमोट दूर, द वंडरफुल एंड ब्यूटीफुल के लिए। इट रिफ्लेक्ट्स ओरिजिनल रोमांटिसिज्म, ये आप Literary Terms से इसको अच्छे से पढ़ेंगे, that revive during the beginning of romantic age in 1798। तो जो उसका रिफ्लेक्स है ओरिजिनल, वो रोमांटिसिज्म जो है वो जो फिर जाकर 1798 में होता है ना, वो भी रिनेसा पीरियड से ही स्टार्ट हो जाता है, रिफ्लेक्ट होता है इस एज में। It initiate literary criticism. Criticism क्या होता है इसको अच्छे से समझेंगे, ये भी Literary Term के अंतर्गत आता है। अब बात करते हैं major writers of the period और उनके मेजर वर्क्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये जो मैं आपको बता रही हूँ, आप रट लीजिएगा वन लाइनर को।
थॉमस मोर या आपसे टॉम्स मोर भी पढ़ सकते हैं, जो कि 1478 में इनका बर्थ होता है 1535 में इनकी डेथ होती है। इन्होंने एक वर्क लिखा यूटोपिया फेमस है। कहीं इस जो यूटोपिया वर्ड है वो आपके Vocabulary में पूछा जाता है, पूछा गया है एग्जाम में, जिसका मतलब और किंगडम ऑफ नोवेयर इन्होंने थॉमस मोर ने लिखी है। यूटोपिया एक ऐसा होता है जो इमेजिनरी वर्ल्ड होता है, हैप्पीएस्ट होता है। तो the book was original written in Latin, Latin में लिखी गई थी 1516 में। और नॉर्टन जो है 1532 से 84 तक, और सैकविल, नॉर्टन एंड सैकविल दोनों को याद करेंगे, जिन्होंने फेमस फर्स्ट ग्रेस ट्रेजेडी लिखी है गोरबड्यूज, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की first English tragedy that was Gorboduc 1562 में लिखी गई है। एडमंड स्पेंसर, बार बार यहाँ से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। एडमंड स्पेंसर से जो एक दो क्वेश्चन जरूर आता है। He is called the poet of the poets, learn कर लीजिएगा, फिंगर टिप्स होने चाहिए ये question, because many later English poets followed his art of poetry. जो स्पेंसर है उनको जो कहा गया है, क्या कहा गया है, पोएट ऑफ पोएट्स, वो इसलिए कहा गया है क्योंकि जो बाद के इंग्लिश पोएट्स थे उन्होंने उनकी पोएट्री के आर्ट को फॉलो किया था। The Faerie Queene famous work है उनका जो उन्होंने लिखा है, एलिगरी है। जब आप Literaryterms एलिगरी करते हैं तो यहाँ पर इनका बार बार एग्जाम्पल दिया जाता है। The shepherd calendar 1579 में। निकोलस उडेल जो जिन्होंने राप रोएस्टर डोएस्टर लिखा, जो फर्स्ट इंग्लिश कॉमेडी थी, first English comedy Nicholas Udall, first English tragedy Gorboduc, दोनों क्वेश्चन लर्न होने चाहिए आपको। सर फिलिप सिडनी जो 1554 से लेकर 1860 रहते हैं, उन्होंने लिखी एन अपोलॉजी फॉर पोएट्री 1595 में, और एक क्रिटिकल ट्रिटीज है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। आर्केडिया जो उन्होंने बुक लिखी थी, जो जो एम्ब्रियो है ऑफ इंग्लिश नॉवेल की। और Francis Bacon most important writer है, जो फेमस एसेज उन्होंने लिखे हैं, इनके एसेज से कोई ना कोई कोटेशन जरूर पूछी जाती है। मतलब बेकन का कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में एक जिक्र जरूर मिलेगा, जो एक नेचुरल फिलोसफर कहा जाते हैं, उनको नेचुरल फिलोसफर कहा जाता है फ्रांसिस बेकन को। 1561 से 62 तक एसेज लिखे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है 1597। और इनकी एक विशेषता इनके ऐसे की कि वो ऑफ से स्टार्ट होते हैं, ऑफ स्टडीज ऑफ डेथ, इस तरह से इनके ऐसे स्टार्ट होते हैं। अब बात करते हैं इस एज में आपके यूनिवर्सिटी विट्स के बिना आपकी Elizabethan एज कंप्लीट नहीं हो सकती। और Shakespeare, Shakespeare आपका अलग से मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, वहाँ पर मैं डाल रही हूँ। Shakespeare अभी कंप्लीट नहीं हुआ, चल रहा है। और यूनिवर्सिटी विट्स की अगली वीडियोस में होगी और Elizabethan आपके फिनिश हो जाएगी। Shakespeare अलग है, अलग पढ़ रहे हैं, वो तो अलग पढ़ना ही पढ़ना है, वो अलग से इसके अंदर एज में नहीं आ रहा है। और ये दो चीज़ें हैं Shakespeare में बता दी, प्लेलिस्ट बनी हुई यूनिवर्सिटी विट्स की आपको नेक्स्ट मिलेगी। और यहीं से आपके जो प्लेज है वो भी आपको मिलेंगे, जो मोरटी प्लेज होते हैं, चार पाँच तरह के जो प्लेज है वो वहाँ से भी क्वेश्चन 100% एग्जाम में आता है। TGT और PGT दोनों के लिए आता है।
और my dear friends, आप मैंने एक वीडियो भी डाल दी है कि आपके एग्जाम की बिल्कुल लास्ट आप प्रिपरेशन रखें, बिल्कुल do and die वाली कंडीशन बनाकर रखें, आपका एग्जाम कभी भी हो सकते हैं, दो महीने के अंदर आपको कभी हो जाएगा, ये श्योरिटी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।